नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Gyan The Knowledge में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, वैसे तो नौ ग्रहों का अपना अलग-अलग महत्व होता है और ये ग्रह समय-समय पर अपना घर भी बदलते रहते हैं। अधिकतर ग्रह किसी एक राशि में ज़्यादा से ज़्यादा एक वर्ष तक रहता है, लेकिन शनि ग्रह का किसी दूसरी राशि में जाना महापरिवर्तन कहलाता है और इस बार ये महापरिवर्तन 26 अक्टूबर को हो रहा है। शनि दोपहर तीन बजे पूर्ण रूप से धनु राशि में प्रवेश करेंगे और जनवरी 2020 तक इसी राशि में गोचर करेंगे। दोस्तों, दरअसल शनि किसी एक राशि में लगभग ढाई वर्ष तक रहते हैं और ये समय पूरा होने के बाद वे राशि परिवर्तन करते हैं। ऐसे में बारह राशियों के राशि चक्र को पूरा करने में शनि को तीस वर्ष का समय लग जाता है। शनि का राशि परिवर्तन एक बड़ी घटना माना जाता है, क्योंकि दूसरी राशियों पर चल रही साढ़े साती और ढैया भी प्रभावित होते हैं। दोस्तों, अगर किसी पर शनि की नज़र पड़ जाए तो उसकी हंसती खेलती ज़िंदगी भी बर्बाद हो जाती है। इस राशि परिवर्तन से किसी पर ढैया आएगी तो किसी पर साढ़े साती। अधिकतर लोग इस वजह से शनिदेव को क्रूर मानते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी ने भी शनिदेव से यही सवाल किया था। जब शनिदेव ने, तब शनिदेव ने बताया कि वे किन लोगों को दंड देते हैं। जब माँ लक्ष्मी ने शनिदेव से पूछा कि आखिर क्यों लोग आपको क्रूर मानते हैं और कहते हैं कि आप किसी के साथ भी रियायत नहीं करते, तब शनिदेव ने कहा कि मुझे तीनों लोगों का दंडाधिकारी बनाया गया है और अगर मैं रियायत करने लगा तो फिर प्रशासन कैसे चलेगा। दोस्तों, आज के समय में शनिदेव को क्रूर माना जाता है, जबकि वे हकीकत में दंडाधिकारी हैं, ना कि क्रूर शासक। शनिदेव कभी भी गलत को सहन नहीं करते और जो व्यक्ति गलत होता है उसे दंडित भी करते हैं। यहाँ तक कि गलत होने पर उन्होंने देवताओं को भी नहीं छोड़ा था। और दोस्तों, आजकल माने जाने लगा कि शनिदेव सबका काम ही बिगाड़ने वाले हैं। हर कोई उनकी नज़र से बचने की कोशिश। शनिवार है, इसी को भी अशुभ मानते हैं, जबकि हकीकत में वे गलत और सही का निर्णय करते हैं और गलत के और गलत के लिए उसी अनुसार सज़ा भी तय करते हैं। दोस्तों, शनिदेव की अदालत में कोई भी अमीर गरीब नहीं होता। जो भी गलत होता है उसे शनिदेव दंड भी देते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।